डाइवर्स पढ़ना स्टार्ट कीजिए। जब तक आप डाइवर्स नहीं पढ़ेंगे आपको एक्चुअली में सब्जेक्ट की समझ आ ही नहीं पाएगी। अगर आप एक एक सब्जेक्ट को कोरिलेट करके नहीं पढ़ेंगे, एक दूसरे से संबद्ध करके नहीं पढ़ेंगे, तो आपको लगातार प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। एक सामान्य समझ जिसको कहते हैं हम लोग, एक जनरल अंडरस्टैंडिंग कहते हैं, वो डेवलप ही नहीं हो पाएगी। बात समझ में आ रही है? अगर आप ये नहीं समझ पा रहे हैं तो इसका मतलब फिर क्या है, फिर तो बड़ा मुश्किल है भाई, कैसे मैनेज करेंगे। बड़े एग्जामिनेशंस हैं, लाइफ भी बड़ा है, हर एक विषय जो है ना भैया वो एक दूसरे से संबंधित है, कनेक्टेड है। आप कोई भी विषय पढ़िए, मान लेते हैं मैं आपको कह देता हूं कि आप कोई भी विषय मत पढ़िए, समझ में आ रही है, आप सिर्फ कहानियां पढ़िए, और कहानियां पढ़ेंगे तब भी उसमें क्या मिलेगा आपको, हिस्ट्री मिलेगी, तब भी उसमें क्या मिलेंगी, साइकोलॉजी की चीज़ें मिलेंगी आपको, तब भी उसमें इकोनॉमी की बातें मिलेंगी। आप कुछ भी, आप कोई नोवेल पढ़िए, आप कोई भी आप उपन्यास पढ़िए, वहाँ पे भी क्या मिलने वाला है आपको, ये इतिहास मिलने वाला है, हिस्ट्री मिलने वाला है, आपको पॉलिटी मिलने वाली है, वहाँ पे आपको ज्योग्राफी, एवरीथिंग, हर एक सब्जेक्ट भाई वो हमारे जीवन में चलता है। और अगर आप ये समझ नहीं पा रहे हैं तो फिर मुश्किल है। इसलिए आपकी ये ड्यूटी है कि आप एक एक सब्जेक्ट को बड़े गौर से, बड़े ध्यान से, जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से, लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर लेकर के पढ़ेंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, एक एक बात आपको क्लियर हो जाएगी। ठीक है कि नहीं? मैं ज़्यादातर बच्चों को देखता हूँ वो कंफ्यूज हैं, उनको समझ में ही नहीं आ रहा। अरे भैया आप अगर अगर आपका सब्जेक्ट है हिस्ट्री पढ़ रहे हो आप, है कि नहीं? अगर आप, मैं मान लेता हूँ यहाँ पे मैं हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, आप अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो हिस्ट्री चाहे तो इसको upsc के लिए पढ़ लीजिए, चाहे आप इसको नेट के लिए पढ़ लीजिए, चाहे आप इसको एसएससी के लिए पढ़ लीजिए, आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए पढ़ लीजिए, आप इसको टीजीटी के लिए पढ़ लीजिए, पीजीटी के लिए पढ़ लीजिए, डी ट्रिपल एस बी के लिए पढ़ लीजिए, सीटेट के लिए पढ़ लीजिए। हिस्ट्री तो हिस्ट्री है ना भाई। अब बस इतनी सी बात यहाँ पे ये है कि आपको सिर्फ और सिर्फ आपको मान लेते हैं क्लर्क ही बनना है, तो फिर क्या करो, ये पता करो कि पानीपत का युद्ध कब हुआ। लेकिन अगर आपको क्या करना है, अगर वाकई में आपको लीडर बनना है, अगर आपको क्या करना है, किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाना है, कुछ अच्छा अपने जीवन में करना है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि पानीपत की लड़ाई हुई क्यों। पानीपत की लड़ाई अगर हुई है तो उसके पीछे के कारण क्या है, और पानीपत की लड़ाई के बाद में हमने खोया क्या, बैटल ऑफ पानीपत के बाद में हमने क्या खोया, तो हमने क्या किया, हमारी स्वतंत्रता जो है, हमारी आज़ादी है, उसको क्या कर दिया हमने, लूज कर दिया। फिर हमारे ऊपर क्या है, जितने भी इन्वेडर्स हैं आकर के रूल करना स्टार्ट किया। इसका मतलब उन्होंने हमारी अस्मिता के साथ में खेला। इसका मतलब सिंपली जब तक आप ये बात ठीक से नहीं पढ़ेंगे कोई फायदा नहीं है आपको इतिहास पढ़ने का, किसी कोई लेना देना नहीं है। अगर आपको सिर्फ इसलिए ये पढ़ना है कि भाई मेरे को सिर्फ पानीपत का शन याद रखना है, तो फिर तो कोई फायदा है नहीं एक्चुअली। फिर तो इसका मतलब क्या है, कोई लेना देना है नहीं। आपको विषय की समझ होनी चाहिए। अगर आपको विषय की समझ हो जाएगी, कोई नहीं रोक रहा है आपको, अदरवाइज कंफ्यूज रहेंगे, परेशान रहेंगे, खुद भी तंग रहेंगे, दूसरों को भी करेंगे आप।
आपकी ये ड्यूटी है, मैं रिपीटेडली बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे एक बहुत सामान्य बात यह है, आप समझिए इस बात को कि अभी आप जानते हैं हमारी जो क्लास हो रही है वो किस पे हो रही है भाई? ये अभी जिस भी प्लेटफॉर्म पे हो रही है, क्लासेस हो रही हैं। अब इसमें अगर इंटरनेट का कनेक्शन नहीं आएगा तो क्या कीजिएगा आप? इसमें ये डिजिटल बोर्ड है, चलते चलते बंद हो सकता है, मशीन है, ये अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, ये सामान्य समझ है आपके पास में, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो आपको तैयार होना है proper, mentally you must be a fit person, यानी कॉमन सेंस आपको डेवलप करना है। और एग्जामिनेशन कॉमन सेंस से, जीवन कॉमन सेंस से ही निकलता है, और दूसरा कोई आपके पास हथियार नहीं है, कोई आपके पास में प्लान नहीं है। और वेरी इंपॉर्टेंट बात यह है, टीचर का काम गाइड करने का है। टीचर सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, आपको गाइड करेंगे, वो सिर्फ और सिर्फ इंस्ट्रक्शंस देंगे। दुनिया में कोई टीचर तुमको इतिहास नहीं पढ़ा सकता है, नो वन सिंगल कोई टीचर आपको इतिहास नहीं पढ़ा सकता है, खुद ही पढ़ना पड़ेगा। कोई टीचर तुमको उसकी डेट याद नहीं कर पाएगा, कोई टीचर तुमको पॉलिटी नहीं पढ़ा सकता है, दुनिया में कोई टीचर कुछ नहीं बना सकता आपको जब तक आप बनना नहीं चाहते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, अपने लेवल पे काम करना पड़ेगा। आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ टीचरों पे सिर्फ इसलिए आप डिपेंडेंट रहिए कि वहाँ से कुछ इंस्ट्रक्शंस मिल जाएं आपको, वहाँ से कुछ चीज़ें आपको मिल जाएं जो आपको लगातार मोटिवेट करें, आपको चार्ज करते रहें। आप ये सोच रहे हो कि सारी सारी टीचर आपको चीज़ें कंप्लीट करा देगा, तो वो गलत फहमी में है। फिर आप, आपकी ड्यूटी है कि आप अपने लेवल पे ज़बरदस्त पढ़ाई करिए, अपने खुद के अनुभव। आपके पास अगर खुद के अनुभव नहीं होंगे, है ना, देखिए बादाम खाने से तो अकल आती नहीं है, जब तक ठोकर नहीं खाएंगे तब तक अकल नहीं आती है। तो भाई खुद से ठोकर खाइए, अपने अनुभवों पे जीवन चलेगा, दूसरों के पे थोड़ा ना चलेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेल्फ एक्सपीरियंसेस करने पड़ेंगे, खुद से research करना पड़ेगा, दूसरे की research पे कब तक जीवित रहेंगे आप। इसलिए रेफरेंस के लिए रखिए टीचर्स को, क्या करिए, बुजुर्गों को क्या करिए, सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट सिस्टम के लिए रखिए, बाकी सारा रिस्क खुद पे लीजिए। अभी हो क्या रहा है, उल्टा हो रहा है, सारा का सारा रिस्क डाल दिया टीचर पे और खुद सेफ साइड बैठे हुए। स्पून फीडिंग अगर होती रहेगी, कोई अगर आपको स्पून फीडिंग करा रहा है तो फिर इसका इसका मतलब क्या होता है, आपके साथ में वो गलत कर रहा है। आपको अभी ये जो वक्त है वो आपको अपने पैरों पे खड़े होने का है, आपको खुद से सोचने का है, विचार करने का है, और अगर आप इस पे काम नहीं करेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा। तो मेरा सब बच्चों से यही आग्रह है कि आप इस पे काम करिए। ये तमाम चीज़ें हम आपको कराते रहेंगे, उसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, किसी प्रकार की इसमें कोई समस्या नहीं है, लेकिन आपको खुद पे काम करना पड़ेगा, खुद पे मेहनत करनी पड़ेगी, खुद को ताकतवर बनाना पड़ेगा, तो काम बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा, है ना। टाइम टेबल का विशेष ध्यान रखिए, टाइम टेबल काम नहीं, बिना टाइम टेबल के काम नहीं चलेगा। कंसिस्टेंसी का विशेष ध्यान रखिए, हार्ड वर्क करना ही करना है, जब तक रीढ़ तोड़ मेहनत नहीं करेंगे रिजल्ट नहीं आने वाला है। ये दो चार घंटे पढ़ने से सफलताएं नहीं मिलती। अगर आप सोच रहे हो कि मैं दो चार पाँच घंटे पढ़ लेता हूँ, छः घंटे पढ़ लेता हूँ, आठ घंटे पढ़ लेता हूँ, तो नहीं मिलने वाला है। आगे दर्शन दे दिया चले गए, नॉट लाइक दैट. रेगुलरिटी के साथ क्लासेस करिए।
एक भी दिन की क्लासेस कभी भी मैंने आज तक मिस नहीं करी है, बात समझ में आ रही? मैं तो मास्टर होने के बावजूद भी क्या है, बहुत काम रहता है है ना, और दुनिया भर की चीज़ें होती हैं, उसके बावजूद भी कभी क्या नहीं होता है कि कोई क्लास मिस नहीं करता हूँ। आप कैसे कर सकते हो, आपको एग्जामिनेशन देना है, आपका कैरियर है, तो थिंक अबाउट इट और वर्क ऑन इट।